नमस्कार, स्वागत है हमारे YouTube चैनल village role में। आज हम आपको बताएंगे कि भगवान शिव जी को कौन कौन से फूल चढ़ाएं ताकि वो खुश हो, हमारी मनोकामना को पूरी करें। आप सभी लोग जानते हैं कि पूजा में फूलों का बहुत महत्व होता है। इसके अलावा फूल को देखने मात्र से ही मन आनंदित हो जाता है। लेकिन दोस्तों, किसी भी धार्मिक पूजा पाठ में बिना फूल के अधूरा माना जाता है। लेकिन आज हम आपको भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए कौन-कौन से फूल पसंद हैं। वैसे तो कहते हैं कि भगवान शिव को एक लोटा जल चढ़ाकर भी खुश किया जा सकता है। मान्यता यह भी है कि भगवान शिव का स्वभाव बेहद सरल और शांत है। उन्हें आप बहुत ही सरलता से प्रसन्न कर सकते हैं। पौराणिक मान्यता यह भी है कि भगवान शिव का जलाभिषेक या रुद्राभिषेक करने का विशेष महत्व होता है। ऐसे में अगर आप हर दिन रुद्राभिषेक नहीं कर सकते हैं तो एक लोटे जल और उनके प्रिय पुष्प अर्पित करके भी पूजा कर सकते हैं, जिससे आपकी हर मनोकामना पूरी हो सकती है। ऐसे में आइए जानते हैं भगवान शिव को कौन-कौन से प्रिय पुष्प पसंद है। मदार का फूल भगवान शिव को बेहद ही प्रिय है। मदार का फूल दो रंगों में पाया जाता है, एक फूल सफ़ेद और दूसरा नीले कलर का होता है। भगवान शिव को इसके सफ़ेद रंग के मदार का फूल बेहद ही प्रिय है। शिव को प्रसन्न करने के लिए उनकी पूजा के दौरान सफ़ेद रंग के मदार के फूलों का उपयोग किया जाता है। ऐसी मान्यता है कि शिव जी को यह फूल अर्पित करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। कनेर का फूल, शिव जी को कनेर का फूल बहुत ही पसंद है। ऐसे में कनेर के फूल तीन रंग के होते हैं, जैसे पीले, लाल और सफ़ेद। ऐसी मान्यता है कि सोमवार या प्रदोष के दिन आपको शिव जी को कनेर का फूल नहीं चढ़ाना चाहिए। इसके अलावा किसी भी दिन इस फूलों को अर्पित करके भगवान शिव जी को खुश कर सकते हैं। कनेर के फूल का इस्तेमाल कई देवी देवताओं की पूजा में किया जाता है। शास्त्रों के अनुसार इस फूल को पूजा में इस्तेमाल करना काफ़ी अच्छा माना जाता है। धतूरे का फूल भगवान शिव जी को ये फूल भी बहुत पसंद है। ऐसी धारणा है कि शिवलिंग पर धतूरे का फूल चढ़ाने से द्वेष और ईर्ष्या की भावना खत्म हो जाती है। सोमवार और प्रदोष पूजन में धतूरे का फल चढ़ाने से शिव जी आपसे बहुत प्रसन्न हो सकते हैं। ऐसे में आपकी सारी मनोकामना पूर्ण हो सकती है। समी के पत्ते भगवान शिव जी को बेहद ही प्रिय है। शिव पूजन के दौरान अगर आपको शमी के फूल मिल जाए तो इसे जरूर चढ़ाएं। गुलाबी और पीले रंग का यह खूबसूरत फूल शिवलिंग पर चढ़ाने से भगवान जी बहुत प्रसन्न होते हैं। ऐसा माना जाता है कि शमी का पौधा घर में लगाने से शनि देव की विशेष कृपा बनी रहती है। साथ ही ऐसा माना जाता है कि शमी का फूल शिव जी को चढ़ाने से सभी मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। परिजात का यह खूबसूरत फूल, जिसे लेकर यह मान्यता है कि इस फूल को भगवान श्री कृष्ण के द्वारा स्वर्ग से धरती पर लाया गया था। यह फूल हर मौसम में नहीं खिलता है, यह फूल मात्र सर्दियों में खिलता है। इसलिए जब भी ये फूल उपलब्ध हो भगवान शिव जी को जरूर चढ़ाएं। ये भगवान भोलेनाथ के पसंदीदा फूलों में से एक है। सावन में बेल का फूल भगवान शिव जी को अर्पित करने से विवाह संबंधित बाधाओं से मुक्ति मिलती है। यदि आप जीवन साथी की तलाश में हैं तो ये फूल चढ़ाने से जल्द ही जल्द आपकी मनोकामना पूर्ण होने के योग बनते हैं। अपराजिता का पौधा घर के लिए बेहद शुभ माना जाता है। ऐसी मान्यता है ये फूल शिव जी को चढ़ाने से घर की आर्थिक स्थिति ठीक होती है। ऐसा माना जाता है कि सावन में ये फूल चढ़ाना सबसे ज्यादा शुभ माना जाता है। सावन के महीने में अगस्त का फूल भगवान शिव जी को चढ़ाने से व्यक्ति के मान सम्मान में वृद्धि होती है और यश कीर्ति में भी बढ़ोतरी होती है। ऐसा माना जाता है कि इस फूल का नाम अगस्त मुनि के नाम पर रखा गया था। चमेली का फूल बहुत ही सुगंधित फूल होता है और सफेद रंग का और छोटे आकार का ये फूल होता है। यह फूल प्रेम और पवित्रता का प्रतीक है। ऐसा माना जाता है अगर कोई इस फूल को भगवान शिव जी को पूरी भक्ति के साथ अर्पित करता है तो उसकी सारी मनोकामनाओं की पूर्ति होती है।